पॉलिवोड के सदा बाहर एक्टर किसोर कुमार जितने अच्छे अबिनिता और गायक थे उतने ही रोमेंटिक भी थे मल्टी टेलेंटेट किसोर कुमार की प्रेम कहानी बहुत ही दिल्चस्प है आपको बता दें कि किसोर कुमार को एक बार नहीं बलके चार-चार बार प्यार हुआ था और उन्होंने चार साधियां की थी किसोर कुमार जितना अपने फिल्मी केरियर के लिए मसूर थे उतना ही वो अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर भी चर्चाओं में रहे तो चलिए इस वीडियो में जान लेते हैं कि कैसे किसोर कुमार को किस एक्टर से कप प्यार हुआ और उनकी किस तरह से चार साधियां हुई तो किसोर कुमार की पहली साधि हुई थी रूमा गोहा से जो की बंगाली मुवीज की एक्टरस थी जब किसोर कुमार और रूमा गोहा का प्यार आगे बढ़ा तो दोनों ने 1951 में साधी कर ली ये साधी कुछ साल तक तो अच्छी चली लेकिन 8 साल के बाद साधी में प्रॉब्लम आने लगी वज़ा ये थी किसोर कुमार नहीं चाते थे कि रूमा गोहा मूवीज में काम करें धीरे धीरे दोनों के अंदर दूर यां बढ़ती गई और किसोर कुमार ने अपनी पहली पतनी रूमा को तलाग दे दिया इसके बाद किसोर कुमार ने साधी की मदुबाला से जो कि 1960 में की थी बताते हैं कि किसोर कुमार उस वक्त मदुबाला के प्यार में इसकदर पागल थे कि उन्होंने साधी के लिए इसलाम धर्म भी अपना लिया था दिलीब कुमार से रिस्ता तूटने के बाद मधुबाला को किसोर कुमार से प्यार हो गया था और किसोर कुमार अपनी पहली पत्नी को तलांग देने के बाद मधुबाला के साथ कई सारी मुवीज में दिखाई दिये जिसमें चलती का नाम गाड़ी और हाफ टिकेट काफी फेमस मुवीज में से थी मदूबाला और किसोर कुमार ने जब साधी की तम मदूबाला करीब 27 साल की थी साधी के कुछ साल बाद ही मदूबाला को ये पता चला कि उन्हें एक गंभीर बिमारी हो गई है उनके दिल में छेद था बताया जाता है कि किसोर कुमार और मदूबाला साधी के बाद लंदन चले गए थे और वही पर उनका इलास चला लेकिन मदूबाला बच नहीं पाई साधी के करीब दो साल बाद ही मदूबाला दुनिया को अलविदा कहकर चली गई इसके बाद किसोर कुमार ने तीसरी साधी की योगिता बाली से ये साधी 1976 में हुई थी लेकिन किसोर कुमार का रिस्ता योगिता बाली से भी लंबे समय तक नहीं चला बहस तीन सालों के अंदर ही योगिता बाली से उनका तलाग हो गया और इस साधी के तूटनी की वज़ा थे मित्थुन चक्रवर्ती जिहां बताया जाता है कि मित्थुन चक्रवर्ती और योगिता बाली एक दूसरे को प्यार करने लगे थे और किसोर कुमार से तलाक के बाद योगिता बाली ने मित्थुन चक्रवर्ती से साधी कर ली इसके बाद किसोर कुमार ने चौती साधी की थी लीना चंद्रावर कर से जी हाँ वो लीना से मनकामीत मूवी के सेट पर मिले थे लीना एक विद्वा थी और किसोर कुमार तीन साधी कर चुके थे लीना किसोर कुमार से करेब 20 साल चोटी थी हाला कि लीना के पिता इस रिस्ते से नाखुस थे तब लीना ने अपने पिता के अगेंस जाकर किसोर कुमार से साधी कर ली तो इस तरह से किसोर कुमार ने अपनी चार साधिया की थी पॉलिवूट की इस तरह की नई और पुरानी कहानी सुनने के लिए हमारी चैनल को भी सब्सक्राइब कीजे